प्रमात्मा ने कहा है कि ये संसार समझता ना ही केंदा स्याम तो पहरे नू और गृवदास ये वक्त जातर रोगे इस पहरे नू इस समय न याद करो या करोगे अकेब अगवान मुनस जीमन मज़ा बक्ती कर लेते कुटे बनके उपर न मुकर करोते उनको कभी कभी प्रिणा होती है अकेब उन्डी बनगी हमारे साथ रातरी में सर्दी के समय उपर से वर्सा हो रही है और वो एसी रूम में रहने वाला अज दूम लगवाक है और गली मे में विराजमान है एक बगती ना करने से और फिर न्यूगर उपर न मुकर को देखे बुंडी बनी उसको कि आत्मा तो वही है जो मनुस रिद में थी सारी महसूस करते हैं वो तो यह प्रमात्मा कहते है आच्छे दिन पाच्छे गए गुरू से किया नाहेत अब इस तावा कि एक रविरा चड़िया चुगी खेत यानि मनुस जीवन रहते हैं यह ग्यान याद आ जाता है पता लग जाता है तो कुछ भी ना विगड़ा और वह बिरान माटी होएं पाच्छे फिर रोएं जाओ उपर नहों करके ग्रीब दास यह वक्त जाता है मनुस जीवन का समय रोगे इस पैरे लूँ इस समय नहें रोया करोगे जसत बगती नहीं करी और बगती कर रहें उनकलियों के पास वो भी रोएंगे क्योंकि वो यूजलेस है कोई मंतर नहीं कोई साधना नहीं कोई ग्यान नहीं उनका तो वह अभी बात भी गड़री अपने आत्मा हो है काल अपने यह दूद छोड़ राखे हैं कि यह मिसगाइड रखे प्रमातमा तक ना जाने दे और ही कई साधनामुल जाहर रखे यह तो दयालू आते हैं अपने समर्थता से हमें इस मारग को याद दिलाते हैं और इस पर दर्ड करते हैं नकाल इस पर उनना दे सो मन मखर पतव बार पैदा कर देता जिब सत ग्यान सुनता है अर जब अग्यान सुन्या करते जो भी कोई कहता सारी साची अरफ सत्थ स्रू होती है Strateg rolled इती हैं क्योंकि हमने अग्यान कणा सुन रखे यह अब साधना करते हैं तो गलत करते हैं क्या बताते हैं परमातमान पुर्वातमा को कहते हैं परेत्सिला परजा ब्रजे बूत बनगे बूत्थ गलसाद ना किर के और फिर पित्रों पेंड बराईी है फिर पेंड बरुआए अर बहुत सराद खान कुँ आय कागबाय कलमाई है अपने अत्मों ये सराद निकालते हैं ये कहां से लिया इनोंने जुगर्ड है, जबकि वेदों वे मना है कि सराद नहीं निकालने चाहिए, ये भूत पूजाए हैं, भूत पूजाओंके तबूत पढ़ोंगे, गीता जित धै नंबर 9 के स्लोक नंबर 35 में कहा कि भूत पूजने वाले भूतों को पृप्त होंगे, प्यत्तरों की पूजा करने वाले प्यत्तर बन जाएंगे देवताओं की पूजा करने वाले देवताओं के पास जाकर उनके नौकर लगेंगे और मेरी पूजा करोगे मुझे प्राप्त होगे दो गीता जी में तो मना किया कि सलतर पूजा भूत पूजा ये तेरवी करनी अस्ति उठाने गती कराने के लिए गंगा मरो डालकानी ये सारी सास्तर विर्द साधना है वेद विर्द साधना है ये नहीं करनी चाहिए ये हमारे दरम गुरू ये नवगा टाज़ड वारे हमारा कि सुराद निकालो सतरमी तेरमी करो अपना अत्मा परमात्मा कहा करते है रैभोडी सी दुनिया सत्य गुरू बिन कैसे सरिया रैभोडी सी दुनिया सत्य गुरू बिन कैसे सरिया अपने लला के बाल उतरवावे देखके चीहना लग जईया एक बुढ्या लेकर जागी अपने पोते या पोती ने कहा गुड़गाम में आली पर अपने इश्ट दाम पर ले जाते हैं जाम पर भी और वहां नाई बैठा होता है और इन अग्यानी दरम गुरूवों ने हमारे को ये सलह दे रखी है कि पहले बाल बच्चे के अपने मात्ता के उपर उतरवाने चाहिए इश्ट दाम पर अब अब अबुढ्या जाती है पुट्या पुट्ची ने लेगा साथ में पुत्र वदु और वहां नाई बैठा होता है उसको जाकर के अबुढ्या कहती है कि नाई के भाई मेरे पुट्ते के बाल काट दे अब बाहर अगर पांस रुपिया में काटता होगा ना नाई उस इश्ट दाम पर दस रुपिय लेगा डबल अग पता इसना मेरे बिनाड को काटनी या नी इसके डबल तर लेगा और फिर पुड या नियों कहेगी बाई काट दे जल्दी सी मुटे-मुटे और नी हो ओऔर गेगी बिटा देख जार भाई नाई के इत्शाण राखिए मेरे पोटे का काट चाशर है किदे इसके कहची ना लाग जा देरे दीरे दीरे देखे दीरे दीरे भाई अ पर वातमा कहते हैं अपने लला के बाल उतरु आओवे जुचरह ए इतनी चिंता खेची भी भी ना छूजा परमातमा कहा करते जैसा दरद आपना हो ऐसा दान बिराने अब फिर वो बाल लेकर बुडिया क्या करेगी उसमें मंदिर में चड़ावेगी बगवान की मूर्ती पर और वो उड़ा पुजारी बैठा होता है वो उसी से में उठा के उनने और एक थलम गाल देगा बोरी में और जब वा बोरी बर जागी स्यामन है उसने उठा के कुरुडियां पर फेंका होगा और कुरुजा बैंक में जमा करा होगा उसने हाँ उसने बारे फैंकड़े उठा गए ने तो परमात्मा कहते हैं तुम यहीं कटाओ और इनने यहीं फैंक दो इसका कोई यूज नहीं मूरक बना रहा रहा तुम्हारे दंदा खोल रहे हैं लोग अपने लला के बाल उत्रवावे देख कहती ना लग जाया एक बकरी का बच्चा लेकर उसका गड़ा कटईया रह भोडी सी दुनिया सत्य गुरु बिन कैसे सरिया रह भोडी सी दुनिया सत्य गुरु बिन कैसे सरिया काच्चा पाका बोजन बनावे फिर मता धोकने गईया काच्चा पाका बोजन बना के फिर माता धोके ने गईया उस माता उपर कुता मुत है ओ क्यों ना मर गईयां रह भोडी सी दुनिया गुरू बिन कैसे सरियां रह भोडी सी दुनिया गुरू बिन कैसे सरियां अब हमारी दादी जी माता दुक वाया गरती मारे ते हमारी काकीताईयों सिर्माताओं से कहती ए पोदे मोटे मोटे गुड के हुआ है रोट है अवो थोड़ी देर करती नुए धर्दे नकाची पा क्यों पता था कुछत्यान खाने उनकुछी माता उड़ा जिम मैंगी और वहां एक माता इतनी के दो डाइफुट की उसकी आहिट वह बुड या तो उपर चट्ड़ा करें वह तर डाल के उसका अगे परोंठे वाप पूड़े वापस नीचे उतर उतरने से पहले तीर चार कुछ तेप चट जाएंगे उसके उपर है पहले तो उस बाता के उसे बोजन ने खाऊंगे और चालते से में उसकी चोट्टी में दारमा रिकाऊंगे अब प्रमातमा न्यों क्या करते के जय हुआ माता जिसन ने तो दोकन गईर उसे प्रोटेक्शन की क्योंकि पूजात न्यों एक रहना कुछ बचाव करे हमारा उसके आप शर्मकुते मूतें तो वह तेरा बचाव क्या करेगी बुडिया अब प्रमातमा क्या बताया करते हैं प्रमातमा क्या बताया करते हैं आप लिप आप पोते हैं और आप बनावे ओई और उस पर बुडिया फिर पोते मांगए देख अकल कहां से खोई एक ओई माता देखिया हमने पूजती एक औरत क्या सीतर बना लेती सी दिवार पर आप और फिर उसका अगस जोत जात लाक है और नो कहे हे ओई माता वो उका पोता दिये पोतर दिये दूद पोत में खहर रखिये इसलिए तेरी पोत जाकर उपर मात बनाई अप लिप अप पोता अप बनावे ओई और उस पर बुढ़िया पोते बांगे देखा कलकडे तक होई आप सुन रहे थे जगतकुरू तत्विदर्शी संत्रांपाजी महराजी के मंगल प्रवचन